हेलो गाइस, आज हम बनाएंगे मैदे और चीनी से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और लाजवाब मिठाई, बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। मैदे की मिठाई बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कटोरी मैदा ले लिया है और इसमें हम डाल देंगे चुटकी भर नमक। नमक डालने से क्या होगा, टेस्ट जो है वो काफ़ी उभर कर आता है। और साथ ही में हम इसमें डाल देते हैं बेकिंग पाउडर, आधा चम्मच मैंने इसमें बेकिंग पाउडर डाल दिया है। और अब हम इसमें एक चम्मच तेल डाल देंगे, तो आप घी भी डाल सकते हैं और अगर आप ज़्यादा मिठाई बना रहे हैं तो आप तेल जो है वो ज़्यादा डालें। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर मैंने एक गिलास में पानी ले लिया है, तो थोड़ा-थोड़ा पानी हम इसे डालते जाना है और इसका एक डो जो है वो हमें बनाकर तैयार कर लेना है। इसको ज़्यादा पतला नहीं करना है, बस इसका सॉफ्ट सा डो बनाकर हमें तैयार करना है। तो पहले हम इसे अच्छी तरह से चम्मच से मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है इस तरह से बनी हुई मैदे और चीनी से इंस्टेंट मिठाई। तो यहाँ पर देखिए चम्मच से मिक्स करने के बाद में मैंने इसको हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। तो अभी यहाँ पर देखिए ये डो की फॉर्म में आ चुका है। अभी हम इसे अच्छी तरह से सॉफ्ट कर लेते हैं, एक सॉफ्ट डो हम इसका बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरह से मैंने इसको गूँथ लिया है। तो ये हमारा सॉफ्ट डो जो है मिठाई के लिए बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए अभी हम इसे कवर करके रख देते हैं थोड़ी देर के लिए, तब तक हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो चाशनी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कटोरी चीनी ले ली है। एक कटोरी चीनी डालने के लिए हम इसमें डाल देंगे डेढ़ कटोरी पानी। तो एक कटोरी पानी मैंने डाल दिया है और आधी कटोरी पानी अभी हम इसमें और डाल देंगे। तो साथ ही में हम इसमें डाल देते हैं हरी इलायची तीन चार और अब हम इसे मिक्स कर देंगे। तो चीनी को थोड़ा सा मेल्ट कर लेते हैं और चाशनी को बनने देते हैं। चाशनी को हमें ज़्यादा एक तार की नहीं बनाना है, बस चाशनी जो है हल्की चिप चिपचिपी सी होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए चाशनी में एक बॉयल आ चुका है, अभी चाशनी हमारी तैयार नहीं हुई है, तो थोड़ा सा और हमने पकने दिया है। तो अभी यहाँ पर चाशनी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है, बस थोड़ी सी चाशनी जो है चिपचिपी सी होने लगी है, बस इसी तरह की चाशनी हमें चाहिए। तो चलिए अभी यहाँ पर आटे को रखे हुए पाँच सात मिनट हो चुके हैं। तो चलिए अभी हम इससे मिठाई बनाना शुरू करते हैं। तो इस तरह से थोड़ा सा हम डो ले लेंगे और इसकी इस तरह से बॉल बना लेंगे पहले। तो यहाँ पर देखिए मैंने बॉल बनाना शुरू कर दिया है। तो इस तरह से हम इसकी बॉल्स बनाकर तैयार कर लेते हैं। बहुत ही कम टाइम लगता है इस मिठाई को बनाने के लिए। अगर आपका कुछ खाने का मीठा मन करे तो झटपट ही आप इस मिठाई को घर पर ही आसानी से बना सकते हैं बिना किसी देर के, और कम चीज़ों में हम इस मिठाई को बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए बॉल मैंने दो बना ली है। बॉल बनाने के बाद में आपको क्या करना है कि एक बॉल को आपको ले लेना है। तो इस तरह से बॉल को लेने के बाद में हाथ में रख लेना है और थोड़ा सा इस तरह से दबा देना है। बस इस तरह से इसे लोई को दबा देना है। इस तरह से हम सारी मिठाई जो है वो हम बनाकर तैयार कर लेते हैं सेम प्रोसेस से।
तो यहाँ पर सारी मिठाई मैंने बनाकर तैयार कर ली है। अभी यहाँ पर मैंने तेल जो है गर्म होने के लिए रख दिया था, तेल गर्म हो चुका है। तो चलिए अभी हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैंने सारे डाल दिए हैं और अभी हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं अच्छा सा कलर आने तक। तो थोड़ा सा मैंने इनको पकने दिया है, अभी मैंने इसकी साइड चेंज कर दी है। तो चलिए अभी हम इसे अच्छी तरह से पका लेते हैं जब तक इनमें अच्छा सा कलर जो है वो आ नहीं जाता। तो यहाँ पर देखिए अच्छा सा कलर इनमें आ चुका है। तो चलिए अभी हम इन्हें निकाल लेते हैं और गर्मा गर्म ही हम इसमें चाशनी में डाल देते हैं। तो तुरंत ही हमें इसे चाशनी में डाल देना है और चाशनी जो है वो हल्की सी गर्म भी है अभी। तो इसमें डालने के बाद में इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं और अभी मैंने गैस का फ्लेम जो है वो ऑन कर दिया है और हाई फ्लेम पर अभी हम इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही पकने देते हैं। बहुत ही ज़्यादा इंस्टेंट लगती है इस तरह से बनी हुई मिठाई। तो यहाँ पर देखिए पाँच मिनट के लिए हम इसे पकने देते हैं ताकि चाशनी जो है वो अंदर तक जाए। तो अभी हम इसे कवर कर देते हैं, पाँच मिनट पकने देते हैं। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके हैं। तो चलिए गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है, अभी हम इसे ठंडा होने देते हैं। तो यहाँ पर देखिए मिठाई हमारी ठंडी हो चुकी है। तो चलिए अभी हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको एक प्लेट में निकाल लिया है। प्लेट में निकालने के बाद में यहाँ पर मैंने नारियल से इस मिठाई को कोट कर दिया है। गार्निश कर देंगे इस तरह से। नारियल का बुरादा भी आप ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक नारियल को ग्रेट कर लिया था और सारे मिठाई को मैंने इस तरह से गार्निश कर दिया है। तो ये देखिए कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है देखने में ही और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी थी और बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही कम चीज़ों में हमने इस मिठाई को बनाकर तैयार कर लिया है।
इस रेसिपी को आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा और हमें कमेंट कर कर बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय बाय गाइस, मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।